Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो चलिए आज बनाते हैं स्वीट कॉर्न चाट तीन अलग अलग फ्लेवर के, तो जो कि मार्केट में बहुत महंगे मिलते हैं और हम इन्हें घर में ना मिनटों में बना सकते हैं, वही टेस्ट वही फ्लेवर। तो यहाँ लेना है स्वीट कॉर्न, इस तरह से बीज निकाल लेना है। इनको बॉयल करने के लिए एक कढ़ाई में मैंने पलट दिया है, इनको बॉयल करना है। तो यहाँ थोड़ा सा पानी भी ऐड किया हुआ है, नमक ऐड कर देना है थोड़ा सा, और यहीं थोड़ा सा दूध ऐड कर देना है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। वैसे तो स्वीट कॉर्न मीठा होता है, अगर थोड़ा सा कम मीठा है ना तो यहाँ एक चम्मच तक शक्कर भी ऐड कर सकते हैं बॉयल करते टाइम। इसको कवर करके लगभग 10 मिनट बॉयल कर लेना है। 10 मिनट में बॉयल हो जाएगा। आप चाहो तो प्रेशर कुकर में भी बॉयल कर सकते हो। और ये देखिए अब चेक कर सकते हैं, ये देखिए ये बॉयल होने के बाद इनका कलर जो है ना वो चेंज हो जाता है। ये देखिए अपने आप पता चल जाता है कि अच्छे से बॉयल हो गए हैं। अब इनका जो पानी है ना उनको इस तरह से अलग करके और ये स्वीट कॉर्न को अलग कर लेंगे। आप अगर चाहें तो पानी को ना आटा सानने में यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से इनको मैंने ये अलग कर लिया हुआ है। और अब चलते हैं इनको तीन अलग-अलग फ्लेवर में बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक बोल में ये एक कप स्वीट कॉर्न ऐड किया है। साथ ही यहाँ थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे। तो पहले हम बनाएंगे थिएटर वाला स्वीट कॉर्न। तो यहाँ बटर लिया हुआ है और मायोनीज ऐड करेंगे लगभग दो से तीन चम्मच तक। आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, जितना मतलब आपको पसंद हो, और ज़्यादा पसंद है ना और भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ थोड़ा सा हम चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, ऑरिगेनो ऐड करना है और यहीं थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। यहीं थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। नमक हमने पहले भी बॉईल करने में ऐड किया था ना, उसी हिसाब से ही ऐड करिएगा। और मिक्स करने के बाद ना ये हमारा थिएटर या मॉल वाला ना स्वीट कॉर्न चाट बन के रेडी हो गया। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है। ये देखिए अब चलते हैं इसको सर्व करते हैं, लास्ट में गार्निश करेंगे। तो अगर आप कभी थिएटर या मॉल में ये चाट खरीदेंगे ना तो पचास या साठ रुपए में छोटी सी गिलास में देते हैं और आप इसे घर पे ना बिल्कुल सस्ते में बना सकते हैं। ये देखिए तो अब चलते हैं सेकंड की तैयारी करते हैं। तो सेकंड वाला जो फ्लेवर है ना वो हमारा पिज़्ज़ा फ्लेवर है। तो यहाँ मैंने स्वीट कॉर्न लिया हुआ है और यहीं हम पिज़्ज़ा सॉस ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच। तो अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो सिर्फ सॉस बस ऐड कर सकते हैं। और यहीं हम टमाटो केचप ऐड कर देंगे लगभग एक चम्मच तक। चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और पिज़्ज़ा ऑरिगेनो ऐड करेंगे। साथ ही यहाँ थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर देते हैं। नमक हल्का सा ऐड करना है क्योंकि पिज़्ज़ा सॉस में भी नमक होता है और हमने स्वीट कॉर्न में भी नमक ऐड किया था। और अब हम इसमें चीज़ भर के ऐड करेंगे क्योंकि पिज़्ज़ा फ्लेवर है यानी तो चीज़ तो पड़ेगा ही। तो यहाँ हम भर के चीज़ ऐड कर देते हैं। अगर आपको और पसंद है ना तो आप और ऐड कर सकते हैं। और अब सारी चीज़ों को मिक्स करना है और ये फटाफट हमारा पिज़्ज़ा फ्लेवर का स्वीट कॉर्न बन के रेडी हो गया।
तो आप इस चाट को ना कभी रेस्टोरेंट वगैरह में ट्राई करेंगे ना तो काफ़ी महँगा मिलता है। आप इसे घर में फटाफट बना सकते हैं बिल्कुल सस्ते में। तो अब हम इसको सर्व करते हैं और लास्ट में चीज़ से ही गार्निश कर देंगे, जो कि देखने में भी अच्छा लगेगा ना। और देखने में अगर अच्छा है तो फिर खाने का तो और मन करेगा। ये देखिए, तो हम इस तरह से गार्निश करके ना चलते हैं, इसको टेस्ट करते हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। और अब चलते हैं थर्ड की तैयारी कर लेते हैं। जो थर्ड वाला चाट है ना वो तो मेरा फेवरेट है और आप लोगों का भी हो सकता है। तो यहाँ लेना है कॉर्न, और कॉर्न के साथ हम प्याज ऐड करेंगे, साथ ही बारीक कटी हुई टमाटर ऐड करेंगे। यही बारीक कटी हुई हरी धनिया, हरी मिर्च ऐड करना है। तो इसकी इंग्रेडिएंट से आप समझ ही गए होंगे कि कौन सा चाट बनाने वाले हैं। साथ ही यहाँ मार्केट में ना लाल या हरी चटनी और लहसुन वाली चटनी ऐड करते हैं, तो मैंने लाल मिर्च की लहसुन वाली चटनी ऐड की है, एक बड़ा चम्मच। साथ ही थोड़ा सा टमाटो केचप ऐड कर देंगे। यही थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करते हैं क्योंकि चाट फ्लेवर का है ना, तो चाट मसाला तो ज़रूरी है। और यहीं थोड़ा सा जीरा पाउडर ऐड करेंगे, काला नमक हल्का सा ऐड कर देते हैं और लेमन जूस ऐड करना है। और यहाँ मेरे पास ये पापड़ी है तो हम पापड़ी ऐड कर देंगे, या महीन वाले सेव है ना उसको भी ऐड कर सकते हैं। लास्ट में यहाँ थोड़ा सा ना अनार के दाने ऐड करते हैं और अब ये सारी चीज़ों को मिक्स करते हैं। तो ये जो चाट है ना ये मेरा फेवरेट है और ये बहुत लोगों को पसंद आता है। तो हम नाम भी बता देते हैं इसका। तो ये चौपाटी स्टाइल चाट है। तो अब हम इसको सर्व करके ना गार्निश करेंगे। तो आपको ये तीनों में कौन सा सबसे ज़्यादा पसंद आया है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको कौन सा सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है या आप पहले कौन सा ट्राई करना चाहते हैं ये भी बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और भी लोगों के साथ शेयर करिएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching friends video. Like करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.